हेलो फ्रेंड्स आप सभी का हमारे इस चैनल में एक बार फिर से स्वाकत है जिसका नाम है Health Medici फ्रेंड्स आज हम बात करने जा रहे हैं mental और spiritual health के बारे में फ्रेंड्स क्या आप ठीक से सो नहीं पाते हैं और जीवन की सभी बेसिक जरूरते पूरी होने के बाद भी आपको अच्छी नीन नहीं आती है और आपका दिमाग लगातार सोचता ही रहता है और आप हमेशा चीजों के अनावर्शिक विशलेशन में ही लगे रहते हैं और आप हमेशा चिंता से गिरे रहते हैं तो मैं इस वीडियो में आपको एक ऐसा बहुत ही कारगर उपाय बताने जा रहा हूँ जिसको करने के बाद आप सिर्फ 15 से 20 दिनों में ही काफी अच्छी नींद लेने लगेंगे और नींद की समस्या में काफी आराम मिलेगा तो आप इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखते रहिए मित्रो नींद ने आने की समस्या का एक बहुत ही वचूक उपाय हमारे भारतिये वास्तु शास्तर में बड़े अच्छे से बताया गया है वास्तु शास्तर में भी समय के साथ काफी परिवर्तन हुआ है और आदुनिक यूग में भी वास्तु शास्तर के उपाय पूरी तरह से उपयोगी हैं तो चलिए अब मैं ये बताता हूँ कि किस तरह से वास्तु शास्तर नीद ना आने की समस्या का निवारण करता है मित्रो आदुनिक यूग में हमारे घरों में अलग-अलग तरह के इलेक्ट्रोनिक उपकरणों के आने के कारण नई-नई तरह की समस्यां भी पैदा हो रही हैं और नीद ना आना भी उनमें से एक समस्या है मित्रो आप अगर गौर करें कि कहीं आपके घर में वाशिंग मशीन दक्षिन दिशा के क्षेतर में तो नहीं रखी गई है मित्रो हमारे मकान के नक्षे में जब हम सौथ यानि दक्षिन दिशा से पश्चिम दिशा यानि वेस्ट की तरफ चलते हैं तो उन दोनों के बीच में एक कोन बनता है जिसे हम South West direction कहते हैं अगर आपके घर में South West direction में वाशिंग मशीन रखी हुई है तो यह वाशिंग मशीन आपके जीवन में नीन्द ना आने की समस्या को पैदा करती है आप वाशिंग मुशीन को यहां से हटा कर नौर्थ वेस्ट डारेक्शन में शिफ्ट कर दें और इस जगे पर ही इसे उप्योग करें और आप देखेंगे कि इस वाशिंग मुशीन को इस डारेक्शन में यानि कि नौर्थ वेस्ट डारेक्शन में शिफ्ट करने के बाद की समस्या को बहुत ही आसानी से दूर कर सकते हैं और बहुत ही जल्दी समस्या से लापराप्त कर सकते हैं तो फ्रेंड्स मुझे उमीद है कि इस वीडियो में दीगे जानकरी आपको पसंद आएगी और आप इस जानकरी से लापराप्त करेंगे और साथ ही साथ आप इस जानक को सब्सक्राइब भी करें और साथी बेल आइकॉन को भी प्रेस करें इस वीडियो को आखिर तक देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद